सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आप तक पहुंचते रहे हमारे वीडियो टाइम टू टाइम। हाँ दोस्तों, मेरा नाम है विश्वास और आप देख रहे हैं BNC Universe channel on YouTube. आज हम आपके लिए एक खुशी की खबर लेके आए हैं। काफ़ी सारे इंडियंस जो हैं इस बात से खुश होंगे कि इंडिया का रैंकिंग जो है वो थोड़ा सा जो है ऊंचा आ गया है। अगर हम पासपोर्ट इंडेक्स की बात करें तो तो कौन-कौन सी वजह थी जिसकी वजह से जो है ये रैंकिंग ऊपर आया है और इससे हमें क्या फ़ायदा हो सकता है, इसके बारे में आज का पूरा video. So let's start the video. सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि इंडिया की रैंकिंग जो है वो हो गई है 83, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि पहले जो रैंकिंग थी वो थी 90 इंडिया की पासपोर्ट की। यहाँ पे इंडिया कंट्री की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे बात की जा रही है इंडिया की जो पासपोर्ट है उसकी रैंकिंग क्या है। ये रैंकिंग इस तरह से दी जाती है कि आपका जो पासपोर्ट है वो आपको कितनी कंट्री विदाउट वीज़ा या फिर एक वीज़ा के बिना जो है आपको कितनी कंट्री वो ले जा सकता है। तो इसमें जो सबसे ऊपर है वो तो है जापान, जो कि 180 कंट्री में जापान का पासपोर्ट लेके आप जो है ट्रैवल कर सकते हैं। तो जिन लोगों के पास भी जापान का पासपोर्ट है उन लोगों को जो है यहाँ पे ये सहूलियत है कि वो जो है 180 कंट्रीज़ विदाउट वीज़ा या फिर ऑन अराइवल वीज़ा पे जो है जा सकते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है आप इंडिया का पासपोर्ट लेके 60 कंट्री जा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, जो है 60 कंट्री आप जा सकते हैं विदाउट वीज़ा या फिर ऑन अराइवल वीज़ा पे। तो ये एक अच्छी बात है जो कि पिछले साल 58 थी, अब जो है वो बढ़ के 60 हो गई है। तो काफ़ी सारे लोग यही सोच रहे होंगे ये 60 कंट्रीज़ कौन सी है। अगर आपको उसकी लिस्ट चाहिए then आप जो है कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा। बट अभी जो है कोविड की वजह से जो है काफ़ी सारे ट्रैवल रेस्ट्रिक्शन है, तो उस चीज़ का जो है आपको ध्यान रखना है कि कोविड की वजह से जो है कई सारे कंट्रीज़ में जाना थोड़ा सा मुश्किल है और काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शन भी है, काफ़ी सारे टेस्ट भी हो रहे हैं। तो उस हिसाब से जो है आप समझ सकते हैं कि अभी के सिचुएशन में जो है ट्रैवल नहीं करना है। बट इंडिया का जो पासपोर्ट का रैंकिंग है वो बढ़ के हो गया है 83, जो कि एक अच्छी बात है। और हम जो है अब 60 कंट्री मूव कर सकते हैं विदाउट और ऑन अराइवल वीज़ा पे। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ हुई है, कम से कम इंडियंस जो हैं 60 कंट्रीज़ घूम तो सकते ही हैं। बट इसमें मैक्सिमम कंट्रीज़ जो होंगी वो होंगी एशियन एंड अफ्रीकन कंट्रीज़ और कुछ साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ भी। तो इस हिसाब से जो है आप सोच सकते हैं कि आप जो है किस तरह से इन कंट्रीज़ में जाएंगे और आपको कौन-कौन सी चीज़ों की तैयारी करनी पड़ेगी, तब जाके जो है आप यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा कि अगर आप जो है ऑन अराइवल वीज़ा पे जा रहे हैं कि आप जो है वहाँ पे पहुँचेंगे और स्टैम्पिंग होगी, लेकिन जो है इमिग्रेशन करते टाइम काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए जो है पहले से वीज़ा ले लेना ही अच्छा रहता है। जिस भी ट्रैवल पैकेज के साथ आप जा रहे हैं उसमें जो है वीज़ा के चार्जेस भी इंक्लूडेड होते हैं, तो बेस्ट है कि जो है आप पहले से अपना वीज़ा लगा लें, फिर जाके जो है आप इमिग्रेशन में जाएँ, then ज़्यादा ईजी रहेगा। अदरवाइज़ जो है एयरपोर्ट में काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। इवन बैंकॉक जैसी जगह के लिए भी जो है काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो आप जो है अगर कोई साउथ अमेरिकन कंट्रीज जा रहे हैं then उसमें तो और भी ज़्यादा सवाल पूछे जाएंगे। तो इसलिए जो है आप कोशिश कीजिए कि पहले से जो है अपना वीज़ा लगा लें और उसके बाद जो है आप ट्रैवल करें। ऑन अराइवल वीज़ा जो है थोड़ा सा अवॉइड करें तो चलेगा, अदरवाइज़ जो है अगर आप क्वेश्चन फेस करने के लिए तैयार हैं then कोई भी वीज़ा ना लेके जो है ऑन अराइवल वीज़ा पे जाएं, then also it's okay. तो बस यही कहना चाहता था कि इंडिया की रैंकिंग जो है अब थोड़ी सी बढ़ गई है, 83 हो गई है 90 से, तो ये एक बहुत अच्छी बात है और हम जो है अब 60 कंट्री मूव कर सकते हैं। तो इसलिए जो है मैंने सोचा कि ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दूँ। होप कि जो है आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा है then like button ज़रूर क्लिक कीजिएगा और साथ ही साथ आपके कोई भी सुझाव हो तो आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। This is Vishwas signing off. Stay connected.